पाँच, Mrityu Ki Taiyaari. हम दूसरों की मृत्यु का तो शोक मनाते हैं, लेकिन शायद ही कभी अपनी मृत्यु के बारे में ध्यान से सोच विचार किया हो। समझदारी तो इसी में है कि हम अपने अंत की चिंता करें और उस समय जिस परिस्थिति का सामना करना पड़ेगा उसके लिए अपने आप को तैयार करें। मृत्यु के द्वार से गुजरने के बाद हम कहाँ जाएंगे, वहाँ हम किससे मिलेंगे? क्या इन सवालों पर विवेकपूर्ण विचार करना उचित ना होगा? धार्मिक ग्रंथ इस विषय पर चर्चा तो करते हैं, परंतु हम उन पर ध्यान कहाँ देते हैं? शायद इसलिए कि हम इन्हें कोरी कल्पनाएं या कहानियां मानते हैं, या फिर यह समझते हैं यह लोगों को बुरे कर्मों से दूर रखने या अच्छे कर्म करने के लिए प्रेरित करने के साधन हैं। सच तो यह है कि हम सबको मृत्यु का द्वार पार करना ही है, कोई भी इससे बच नहीं सकता। फिर क्यों इस विषय पर हम अपनी आंखें मूंद लेते हैं? यह स्पष्ट है कि मृत्यु के आ जाने पर ही हम मृत्यु के लिए तैयारी आरंभ नहीं कर सकते। जब तक हमारे पास समय है तब तक ही तैयारी आसानी से हो सकती है और इस बात को अच्छी तरह समझ भी लेना चाहिए। जैसा कि चीन के महात्मा संत लाओत्से ने अपनी पुस्तक ताओ ते चिंग में कहा है, कठिन को तभी संभाल लो जब वह सरल है, बड़ी बात को भी पहले ही संभाल लो जब वह छोटी ही है। सभी कठिन बातें शुरू में आसान होती हैं। संसार की सब बड़ी बातों की शुरुआत पहले छोटी बात से ही होती है। हजार मील का सफर एक कदम से ही शुरू होता है। संत समझाते हैं कि यह पहला कदम अपने मोह के बंधनों के प्रति सचेत होना है। हमारा मोह ही हमारे लिए दुख और पीड़ा का कारण बनता है और यही हमें इस संसार में वापस भी ला सकता है। बाइबल के उद्धरण के अनुसार, जहां तुम्हारा खजाना गड़ा होता है वहीं तुम अपना घर बनाते हो। हमारा खजाना वही है जिसके साथ हमारा सबसे अधिक लगाव है। यदि मृत्यु के समय हमारा मोह इस संसार के लोगों और वस्तुओं से है तो हम इन बंधनों से ऊपर नहीं उठ सकेंगे। चुंबक की तरह ये हमें इस संसार में वापस खींच लाएंगे, क्योंकि हमारा मन ही आत्मा की दिशा निर्धारित करता है। मोह और विरक्ति के संबंध में बहुत सी गलत धारणाएं हैं। विरक्ति का अर्थ त्याग नहीं है। कोई व्यक्ति धन दौलत त्यागने पर भी सारा समय उसी के सोच विचार में बिता सकता है, या फिर कामवासना त्यागने के बाद भी कामुक विचारों में दिन भर डूबा रह सकता है।
लोगों और वस्तुओं को अपना बनाने की इच्छा तथा उनकी प्राप्ति की धुन जो मन पर सवार हो जाती है, उस मोह से उभरने को विरक्ति कहते हैं। विरक्ति का यह अर्थ कतई नहीं है कि हम प्यार करना ही छोड़ दें। जब कोई किसी के साथ थोड़ा बहुत समय बिताता है तो एक रिश्ता जुड़ना स्वाभाविक है। मोह का अर्थ है कि किसी व्यक्ति या वस्तु के साथ इस हद तक लगाव हो जाए कि उसे खोने के विचार मात्र से ही मनुष्य व्याकुल हो जाए और अपना संतुलन खो बैठे। इसमें शामिल है एक जुनून, मैं और मेरी का जुनून। मृत्यु के समय ये मोह के बंधन उभर कर हम पर इतने हावी हो जाते हैं कि हमारा ध्यान इन्हीं में अटक जाता है, जिससे हमें मृत्यु के बाद का सफ़र तय करने में कठिनाई होती है। अधिकांश लोग इस बात से सहमत होंगे कि जब हमें किसी दूसरे देश की यात्रा करनी होती है तो आम तौर पर सारा इंतज़ाम हम पहले से ही कर लेते हैं। कम से कम यातायात के साधनों और अपने ठहरने के प्रबंध तो करते ही हैं। इन सांसारिक मामलों में हम कितना संभल कर चलते हैं। कोई लंबी यात्रा सारे इंतज़ाम किए बिना तय नहीं करते, लेकिन एक वह यात्रा जो हर एक को तय करनी है, उसके लिए बहुत कम लोग तैयारी करते हैं। कौन इस बात पर विचार करता है कि मृत्यु के बाद की यात्रा हमें कहाँ ले जाएगी या उसे बाधा रहित बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? सदियों से मृत्यु की पहेली को सुलझाने के लिए दार्शनिकों ने अथक प्रयास किए हैं, परंतु सच बात तो यह है कि बुद्धि इस विषय में काम नहीं करती। क्या पढ़े लिखे, क्या अनपढ़, सभी इसका उत्तर पाने में अपने आप को असहाय पाते हैं। न जाने कितने लोगों के मन में यही विचार आता होगा कि कितना संतोषजनक होता यदि कोई वापस आकर अपना अनुभव हमें बताता। हम मृत्यु के विषय में केवल अनुमान लगाते हैं, लेकिन हमारे विचार काल्पनिक हैं। मनुष्य जीवन के अंत पर मृत्यु के निश्चित अंधकार में राहत देने के लिए सुखद मनचाहे विचार। संतों यानी पूर्ण आध्यात्मिक गुरुओं ने मृत्यु के रहस्य को सुलझा लिया होता है। अभ्यास द्वारा तथा अपनी चेतना के नियंत्रण द्वारा वे प्रतिदिन अपने शरीर से ऊपर उठकर आध्यात्मिक मंडलों की यात्रा करते हैं। उनसे उपदेश लेकर हम भी मृत्यु पर विजय प्राप्त करने की युक्ति सीख सकते हैं।
वे उपदेश देते हैं कि मृत्यु से डरना नहीं चाहिए, यह तो केवल शरीर छोड़ने की क्रिया का नाम है। आत्मा का स्थूल इंद्रियों से सिमटकर सूक्ष्म मंडलों में प्रवेश करना ही मृत्यु है। यह तो सिर्फ इस शरीर रूपी लिबास को उतारने जैसा है। इससे हमारे अस्तित्व का अंत नहीं हो जाता, मृत्यु के आगे भी जीवन है। संतों ने इस विषय में विस्तार से समझाया है। उन्होंने इस स्थूल स्तर से दूसरे सूक्ष्म स्तर पर जाने की युक्ति का वर्णन किया है। उनके द्वारा बताई गई साधना की युक्ति को अपनाने से शिष्य मृत्यु के द्वार को पार करके इस शरीर में इच्छा अनुसार लौटना सीख सकता है। केवल अनुभव द्वारा ही कोई मृत्यु की वास्तविकता को जान सकता है। बुद्धि इसे समझ पाने में असमर्थ है। इस विषय की व्याख्या आंतरिक अभ्यास के अध्याय में विस्तार से की जाएगी। अभी इसे एक और रखकर इस सवाल पर ध्यान देते हैं कि हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए। यदि किसी के घर को आग लगी हो तो समझदारी इसी में है कि वह जल्दी से जल्दी वहां से बाहर निकलने का प्रयास करे, न कि यह सोचने बैठ जाए कि यह आग कब और कैसे लगी या किसने लगाई। इन सवालों के जवाब बाहर आने के बाद भी ढूंढे जा सकते हैं।